श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आप सभी को मेरी ओर से धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो सबसे पहले प्रश्न ये आता है, धनतेरस की पूजा पाठ हम कैसे करें और क्या चीज़ धनतेरस पे खरीदें, क्या खरीदना शुभ रहता है और क्या ना खरीदें जिससे कि लक्ष्मी हमारे से रुष्ट हो जाए, रूठ जाए। तो यही सब हम इस वीडियो में बात करेंगे। और साथ में जो धनतेरस वाले दिन झाड़ू खरीदने का महत्व है, तो कैसे झाड़ू खरीदें, कब खरीदें, सुबह खरीदें, शाम को खरीदें, किस टाइम खरीदें, और यही सभी बातें इस वीडियो में होंगी। तो वीडियो में ज़रूर बने रहना और जो इसका उपाय है वो भी इस जो वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। पूज्य गुरु जी ने जो धनतेरस पे खास उपाय बताए हैं उसका भी आप जो है सभी लोग लाभ लेना। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि धनतेरस पर कौन सी चीज़ें हमें खरीदनी चाहिए और कौन सी नहीं। तो इसका तो मोटा मोटी बात यही है कि धनतेरस पर हम वही चीज़ें खरीदें जो हमें आवश्यक हो, और अपनी ये है सामर्थ्य के अनुसार भी खरीदारी होती है। किसी की सामर्थ्य सोना खरीदने की है, किसी की चांदी खरीदने की है और किसी की सामर्थ्य तो इतनी नहीं है, तो जिसकी जैसी सामर्थ्य है उसी हिसाब से सोना, चांदी, बर्तन आदि खरीद सकते हैं। लेकिन फिर भी कुछ बातें ऐसी हैं जो फिर मैं आपको बताना चाहूँगी। जैसे हम हमारे पूर्वज करते आए हैं, बताते आए हैं पीढ़ी दर पीढ़ी, ऐसे ही आप लोग भी ये कर लेना। तो देखिए, धनतेरस वाले दिन वैसे तो आप कुछ भी खरीद सकते हैं, सोना, चांदी, बर्तन, नई वस्तु कोई भी, लेकिन जैसे कि मान्यता है धनतेरस वाले दिन आपको जैसे आप बर्तन खरीद रहे हैं तो छलनी कभी नहीं खरीदनी चाहिए, यानी कि छेद वाली चीज़ें जिसमें छेद हो वो चीज़ आप बिल्कुल भी मत खरीदें। इससे ये कहा जाता है कि लक्ष्मी टिकती नहीं है और लक्ष्मी अगर आपके पास आएगी तो वैसे ही खर्च हो जाएगी। तो इस तरह एक तो बर्तनों में छलनी वगैरह जो भी छेद वाली चीज़ें हैं वो मत खरीदें, उसे आप दीपावली के बाद या किसी और दिन या दीपावली से पहले खरीद सकते हैं। और दूसरा यह है कि लोहे की चीज़ भी धनतेरस वाले दिन खरीदने से बचें, जैसे कि तवा हो गया, चिमटा हो गया, और तो ऐसी ऐसी चीज़ें आपको बिल्कुल भी धनतेरस वाले दिन नहीं खरीदनी चाहिए। हमें खरीदनी चाहिए पीतल, तांबा, कांसा, और अगर ये भी ना हो तो स्टील भी खरीद सकते हैं। लेकिन जो लोहे के जो ठोस धातु में बनी हुई चीज़ें होती हैं लोहे की, जैसे कि तवा, ये चिमटा वगैरह हो गया, तो ऐसी चीज़ें बिल्कुल भी मत खरीदें। इससे क्या होगा, राहु की जो दशा है आप पर बनी रहेगी। अगर किसी की जन्म पत्री में, जन्म कुंडली में राहु पहले से है तो वो उसके लिए फ़ायदे की जगह नुकसान पहुंचाएगा। तो ये लोहे की चीज़ों को, जो कि खासकर सॉलिड चीज़ें हैं, उन्हें बिल्कुल भी मत खरीदें। और नंबर तीन, और कांच की चीज़ भी हमें धनतेरस वाले दिन नहीं खरीदनी चाहिए, क्योंकि कांच जो होता है ये स्थायी प्रतीक नहीं होता हर चीज़ का, जैसे कि स्थायी स्थायी का मतलब ये है कि कांच की आप कोई चीज़ खरीदे तो टूटती तो है ही है एक ना एक दिन, तो ऐसी चीज़ों का आप अवॉइड करें। कांच के कप वगैरह खरीदने का बहुत रिवाज है, तो आप इसे धनतेरस से पहले खरीद लें या धनतेरस के बाद खरीद लें। तो छोटी दिवाली पे खरीद सकते हैं, लेकिन धनतेरस वाले दिन बिल्कुल भी मत खरीदें कांच की वस्तुओं को, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई जिनसे आप बिल्कुल ना खरीदें। और ऐसी ही बहुत सारी चीज़ें हैं जिसे हमें खरीदने से बचना चाहिए। और सोना चांदी में आप कुछ भी खरीद सकते हैं, जेवर खरीद सकते हैं, लक्ष्मी गणेश की मूर्ति खरीद सकते हैं, जैसे जिसकी सामर्थ्य है वो खरीद सकते हैं। और रही बात, और अब बात कर लेते हैं कि धनतेरस पर हम कब पूजा करेंगे, क्या शुभ मुहूर्त है और कैसी पूजा करनी चाहिए, क्या विधि है। तो शुभ मुहूर्त का तो ये है, धनतेरस का दिन जो है, इसके दिन, इस दिन कोई शुभ मुहूर्त नहीं देखा जाता, पूरा ही दिन शुभ होता है। लेकिन ये है धनतेरस को प्रदोष काल में जो है जब सूरज छिपने को होता है उस वक्त पूजा की जाती है। तो पूजा के लिए पूजा गुरुजी ने जैसे बताया ही है, पटली पर लाल या पीला वस्त्र बिछाकर पूजा करें, दीप जलाएं, धूप जलाएं और जैसे जिसके घर होते हैं वैसे करें। और बाकी एक चौमुखी दीपक जरूर जलाएं, आटे का दीपक जलाएं तेल वाला, और जो चौमुखी दीपक है उसे अपने पूरे घर में घुमाएं और उसके बाद घुमाने के बाद उसे मेन दरवाजे पर अपने मेन बाहर का मेन गेट है उसके बीचों बीच रखते हैं। इससे क्या होता है कि घर की जो नेगेटिविटी है वो सारी दूर होती है और घर में सुख समृद्धि खुशहाली आती है, लक्ष्मी का आगमन होता है। और तो इस तरह से पूजा पाठ कर सकते हैं। और धनतेरस वाले दिन झाड़ू खरीद कर जरूर लाएं। झाड़ू का भी यही है कि हम किस वक्त झाड़ू खरीद कर लाएं, सुबह दोपहर शाम किस वक्त। तो झाड़ू जो है ये शाम के वक्त ही खरीद कर लानी चाहिए और लाने के बाद धनतेरस वाले दिन इसकी विधिवत पूजा करनी चाहिए, धूप दीप कुमकुम आदि से, और साथ में इसमें कलावा डोरी बांध देनी चाहिए। तो इस तरह से हम पूजा करके झाड़ू की भी हमें पूजा करनी चाहिए। और जो कि हम बर्तन खरीद कर लाएँ धनतेरस वाले दिन, और बर्तन भी अपनी सामर्थ्य के अनुसार जो ज़रूरी हो आपके घर में जो जो चाहिए वो खरीद कर लाएँ और उसकी भी पूजा धनतेरस वाले दिन होती है। तो शाम के टाइम ही इनकी पूजा होगी। और जो भी बर्तन खरीद कर लाओगे तो उस पर डोरी, अगर ऐसा बर्तन है तो डोरी बांध दें, तिलक करें, गंगा जल से छिड़कें और चावल आदि का से भी मतलब पूजा करें। तो इस तरह से हम जो भी नया वस्त्र, जो भी नया वस्त्र लाए हो तो वस्त्र भी ला सकते हैं। हाँ, वस्त्र लाए हो, जेवर लाए हो, कपड़ा लाए हो, कोई भी लाए हो, कुछ भी लाए हो तो धनतेरस पे भी इसकी पूजा होती है और दीपावली वाले दिन तो होती ही है। तो इस तरह से हम धनतेरस पर पूजा कर सकते हैं। और तेरह दीप जो है हम इसके धनतेरस पे भी जलाएंगे और बाकी जो पूजा के दीप हैं वो तो है ही है, चौमुखी दीपक है और एक आटे का दिया है और मेन दीपक भी होता है। अगर आप चाहें तो चौकी बिछा सकते हैं, अगर मंदिर में ही पूजा करना चाहे धनतेरस वाले दिन तो अपने घर के मंदिर में ही पूजा कर सकते हैं। और जो दीपक है वो आप पीपल का पेड़, बड़ का पेड़, और बेलपत्री का पेड़, तो इस तरह से पेड़ पर वृक्षों के नीचे भी लगा सकते हैं। और घर के मंदिर में और जहाँ पर पानी का स्थान है वहाँ पर, और जहाँ पर आपका भंडार है, जिस जहाँ पर आप महीने का खाने का सामान रखते हैं वहाँ पर भी लगा सकते हैं। और साथ में धूप दीप अपने जो तिजोरी वगैरह है उसको भी दिखाएं धनतेरस वाले दिन। और एक दिया आप छत में ज़रूर लगा कर आएँ, जिसे कि आकाश दीप कहते हैं। और हमारे घर में जो है सारी नेगेटिविटी को दूर करता है, सुख समृद्धि लाता है। तो इस तरह से आप धनतेरस वाले भी दिन पूजा करें पूरे विधि विधान से, कोई इसमें कटौती ना करें, बहुत ही विधि विधान से पूजा करें, क्योंकि साल भर का त्यौहार है। एक बार आप जैसे कर लेंगे तो जो भी उपाय धनतेरस वाले दिन कर लेंगे तो आपके घर में सुख समृद्धि पूरे साल बनी रहेगी। तो अच्छी तरह उपाय करें, पूजा पाठ करें। धनतेरस की पूजा जैसे कि आपके यहाँ परंपरा हो उस हिसाब से कर सकते हैं। वैसे सरल भाषा में बता दूं, चौकी पर लाल वस्त्र बिछाकर और वहाँ पर जो है माता रानी की जो आपके पास पिछले साल की होगी, यानी कि आपके मंदिर में जो है अभी उसका ही पूजन होगा, और जो आप नई मूर्ति लाएंगे तो उसका दीपावली वाले दिन पूजन होता है। तो जो आपके मंदिर में है उन्हीं का हम पूजन करें। और चौकी तो हम इसलिए बिछा सकते हैं, या बिछाएं या ना बिछाएं वो भी कोई ज़रूरी नहीं है। अगर आपका मंदिर में ही विराजमान है तो वहीं पूजा करें। माता रानी के आगे थोड़ी मिठाई मीठा रख दें कुछ भी, और दिया जलाएं, एक आटे का दिया जलाएं, एक चौमुखी दिया जलाएं, सरसों का तेल दोनों में भर दें। और चौमुखी जो दीपक है वो माता के बाएं हाथ की तरफ और आटे का दीपक दाएं हाथ की तरफ रखें। और विधि विधान से पूजा करने के बाद जो चौमुखी दिया है उसको पूरे घर में फिराकर फिर बाद में अपने मेन गेट के बीचों बीच रख दें। इससे क्या होगा, हमारे घर की सारी नेगेटिविटी, जितनी भी नेगेटिव ऊर्जा है सब चली जाएगी और हमारे घर में सुख समृद्धि आएगी, खुशहाली आएगी। जैसे पूज्य गुरुदेव जी ने बताया है कि हम धनतेरस की पूजा कैसे करें, बहुत ही सरल विधि है। जैसे आप सब करते ही हैं घर में रोली, कलावा, मोली, चावल वगैरह से वैसे पूजा करें। और आठ दीपक जो हैं वो अलग से जलाएं और बाकी जो आप अपने घर में रिवाज है, परंपरा वैसे जलाएं। और धनतेरस में तेरह दिए जरूर जलाने चाहिए। तो कहाँ जलाने चाहिए इसका भी महत्व है, तो देख लेते हैं। एक दिया तो हम उसमें से जलाएं तुलसी में, और एक दिया जलाएं पानी वाले स्थान पर, जहां हम किचन में पानी वगैरह रखा रहता है वहां पर जलाएं। ज़रूरी एक अपने ऐसी जगह पर जलाएं, स्टोर आदि में, जहां पर आपके जो है घर का सामान यानी कि मेन सामान रखा रहता है। और जिसे जैसे पहले इकट्ठा सामान रखा रहता था, अब तो किचन में ही रखा रहता है, राशन का भी, खाने पीने का भी। तो एक किचन में भी जलाएं, तो किचन में तो आप जला ही दोगे जब आप पानी के परिंडे के पास या मटके के पास रखोगे एक दिया तो वो हो जाएगा। इस तरह पीपल पे भी जला सकते हैं इस दिन, धनतेरस वाले दिन बड़ के पेपर बड़ के पेड़ पे भी जला सकते हैं, मंदिर में जाकर जला सकते हैं, बेल पत्री में जला सकते हैं। तो बहुत जो है शुभ जो मंगल जो पेड़ है उनमें जलाएं और बाकी अपने घर में हर कमरों में, हर जगह, हर कोने में जलाएं। तो दीप दान करना बहुत अच्छा रहता है। वीडियो जरा भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को subscribe करें। जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा।